सत्संग जी प्यार से बोलिए। सत्संग जी, दुनिया में जितने भी बसने वाले लोग हैं, जितने भी इंसान हैं, अगर उनसे पूछा जाए कि भाई सुबह से लेकर के रात तक ये दौड़ धूप जो लगा रखी है, मकसद क्या है आपका, कारण क्या है, तो सारे के सारे यही कहते नज़र आ रहे हैं कि हम सुखी होना चाहते हैं। और तमाम सारे साधन वो किए चले जा रहे हैं सुखी होने का, परंतु इंसान ने किया क्या है कि सुख को अपने मन से बांध रखा है। वो चाहता है कि सारी चीज़ें मेरे मन के अनुसार हो जाएंगी तो मैं सुखी हो जाऊंगा। कोई सोचता है कि मेरे कहे अनुसार मेरी पत्नी चले तो मैं सुखी, मेरे बताए अनुसार, मेरी इच्छा अनुसार मेरे बच्चे चलें तो मैं सुखी, मेरे अनुसार मेरे पड़ोस के लोग चले तो मैं सुखी, मेरे अनुसार मेरे ऑफिस के दफ्तर के लोग चले तो मैं सुखी। मगर क्या ये संभव है कि हर हमेशा बात मेरे मन के अनुसार ही हो जाए? कभी भी संभव नहीं है। बातें तो कभी मन के अनुसार होंगी, कभी मन के विपरीत भी होंगी, मगर हमेशा अगर हम चाहते हैं कि सुखी होना, तो इनकी इच्छा में, परमात्मा की इच्छा में अपनी इच्छा मिला लें, प्रभु की इच्छा में अपनी इच्छा मिला लें, दुखी होने का कोई कारण नहीं होगा। और आज हुजूर सदगुरु बाबा जी इस दुनिया में सारे संसार को सुखी करने के लिए आए हुए हैं और वो सुखी होने का मंत्र दे रहे हैं। किसी ने सदगुरु बाबा जी के भगत से पूछा कि आप बाबा जी की संगत में जाते हो, क्या आपके बाबा जी कोई ताबीज़ देते हैं? उस महात्मा ने कहा कि मेरे बाबा जी ताबीज़ नहीं, जीने की तमीज़ देते हैं। सत्संग जी, ये सदगुरु बाबा जी जीने की तमीज़ सिखा रहे हैं।
हाँ।
सत्संग जी, किसी एक पिता ने अपने दो बेटों को बुलाया और एक एक टोकरी फूल दे दिए। कहा संसार में चले जाओ, जो भी हंसता नजर आ जाए उसको ये फूल दे देना। थोड़ी देर के बाद बड़ा बेटा लौट करके वापस आ गया।
सारे के सारे गुलाब उसकी टोकरी में पड़े हुए थे। पिता ने पूछा, क्या बात है भाई, ये फूल बांटे क्यों नहीं? उस बेटे ने कहा कि पिताजी, मैं संसार में गया, कोई हंसता नजर नहीं आया, मैं क्या करता, किसको देता, मैं वापस लेके आ गया। थोड़ी देर के बाद छोटा बेटा वापस आ गया, उसके हाथ में एक भी फूल नहीं, टोकरे में एक भी फूल नहीं। पिता ने पूछा, क्या बात है भाई, कहीं फेंक के आ गए फूल? बेटा कहता है, नहीं पिताजी, ये फूल सारे बांट के आया हूँ। बोले, किसको बांटे? मैंने तो कहा था कि संसार में कोई हंसता नजर आए, मुस्कुराता नजर आए, उसको देना। भाई तो कह रहा था कोई मुस्कुरा नहीं रहा है, कोई हंस नहीं रहा है, किसको बांट दिया? भाई कहता है कि पिताजी, मैं रास्ते से जा रहा था, एक दुखी आदमी सामने से आ रहा था, उसकी तरफ देख करके मैं मुस्कुरा दिया, वो मुस्कुरा दिया, फूल पकड़ा दिया। थोड़ा देर, थोड़ी दूर और आगे गया, एक इंसान बहुत दुखी, बहुत परेशान था, मैं उसकी तरफ देख के हंस दिया, वो हंस दिया, उसको फूल पकड़ा दिया। इस तरह सारे संसार को मैंने ये फूल बांट दिए। और आज सदगुरु बाबा जी के भगत यही काम करते नजर आ रहे हैं, रोतों को हंसने का एक तरीका बता रहे हैं। संसार में केवल हंसने का तरीका आप संत महात्मा बता रहे हैं। साध संगत जी, आज सदगुरु बाबा जी के इस ज्ञान ने करामात कर दी है। ये रोते रोते आने वालों को बाबा जी हंसना सिखा रहे हैं। किसी एक गांव में एक व्यक्ति दूसरे को कह रहा था कि भाई ज्ञान ले लो। वो व्यक्ति कहता कि भाई मुझे ज्ञान नहीं चाहिए, मेरे पास तो पहले से ही तमाम सारा ज्ञान है। कहता है भाई ले लो, ज्ञान में बड़ी ताकत है, सुखी हो जाओगे, आनंद में हो जाओगे, चैन में हो जाओगे। वो व्यक्ति कहता है अगर ज्ञान देना है तो लाला वाला ज्ञान देना। तमाम सारा ये हैरान हो गया, बोले, कहने लगा ये और कौन सा लाला वाला ज्ञान आ गया? तो पता लगा कि उस गांव में एक बनिया था, लाला था, जिसकी अपनी बनिए की दुकान परचूरन की। वो इतना कड़वा बोलता था, केवल एक ही दुकान उसकी, जो भी उसके पास सौदा लेने आता एकदम काटने को दौड़ता था, और भाव एकदम ज़्यादा और माल एकदम घटिया देता था। किसी ने हुजूर सदगुरु बाबा जी का ज्ञान उसको दे दिया, Nirankari बाबा जी का उसने ज्ञान ले लिया, और साध संग जी वो लाला उसके जीवन में जमीन आसमान का अंतर आ गया। मीठा बोलने लगा, सामान बढ़िया देने लगा, भाव वाजिब लेने लगा। ये सदगुरु बाबा जी के ज्ञान का फर्क है। साध संग जी, आज बाबा जी का ज्ञान जिस जिसके जीवन में आया है, जमीन आसमान का अंतर उसके जीवन में हो गया है। आओ साध संगत जी, ये सदगुरु बाबा जी का ब्रह्म ज्ञान जीवन की साध संगत जी दिशा बदल दे रहा है, इंसान के जीवन की दशा बदल दे रहा है। आओ साध संगत जी, बाबा जी के चरणों में हम यही अरदास प्रार्थना करें कि बाबा जी आपका ये ब्रह्म ज्ञान हम सभी ने लिया है तो जीवन जीने की भी कला बख्श देना। प्यार से बोलिए।